तो दोस्तों क्या हाल है सभी के, काफ़ी बढ़िया और काफ़ी बेटर होंगे। तो गाइज यहाँ पर बात कर रहे हैं फ्री फायर को आपको कैसे अपडेट करना है गाइज। जी हाँ, अगर आपके normal free fire अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो अगर आप normal free fire को O B thirty nine update करना चाहते हो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर आपको तरीका बताऊंगा किस तरीके से आप लोग जो है यहाँ पर O B thirty nine update को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हो, वो भी normal free fire और यहाँ पर फ्री फायर मैक्स को भी। जी हाँ, यहाँ पर करने का तरीका बताऊँगा। अगर आप यहाँ पर वीडियो को O B thirty nine update से पहले देख रहे हो तो आप यहाँ पर पहले वाला भी कर सकते हो और बाद वाला भी कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं होने वाली। जो मैं आपको तरीका बताऊंगा बस इस स्टेप्स को आपको फॉलो करना है। फॉलो करने के बाद आपको जो यहाँ पर बताऊंगा उन चीज़ों पर आपको ध्यान देना है, जिससे कि आपका यहाँ पर गेम है सबसे पहले आप normal free fire या फिर फ्री फायर मैक्स को अपडेट कर पाओगे दोस्त। जी हाँ, यहाँ पर जैसे कि देख सकते हो फ्री फायर एडवांस सर्वर तो ऑलरेडी कई सारे लोगों के पास होगा और कई सारे लोगों के पास नहीं होगा। ओके, तो यहाँ पर बात कर रहे हैं normal free fire को अपने फ़ोन में कैसे ईजी तरीके से इंस्टॉल करना है दोस्त। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे क्या करना है। उससे पहले कोई भी दोस्त नहीं होंगे तो सब्सक्राइब कर देना, जिसने नहीं किया होगा कर देना यार, पैसा नहीं लगता दोस्त। तो कुछ करना नहीं है गाइस, सबसे पहले जो है आपको गूगल के अंदर चले जाना है। जी हाँ, आप लोगों को क्या करना है, गूगल के अंदर चले जाना है गाइस। ओके, तो गूगल के अंदर आने के बाद आपको यहाँ पर एक चीज़ सर्च करना है, गेम स्किल्स गाइस। जी हाँ, यहाँ पर आपको गेम स्किल्स आपको सर्च कर लेनी है। गूगल पर जाने के बाद आपको ये चीज़ सर्च करना है। बाकी मैं यहाँ पर बताने से पहले एक चीज़ क्लियर कर दूँ। सबसे पहले तो मैं आपको एक प्ले स्टोर के अंदर लेके चलता हूँ। तो यहाँ पर आपको मैं प्ले स्टोर के अंदर वापस लेके आ चुका हूँ और यहाँ पर normal free fire या फिर फ्री फायर में ही सर्च करता हूँ। तो फ्री फायर जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है फ्री फायर मैक्स आपको अवेलेबल देखने को मिल रहा है। बट वहीं पर बात कर लेते हैं normal free fire जो है आपको प्ले स्टोर के अंदर अवेलेबल नहीं होगा, ये चीज़ तो सबको पता है, ये वापस से मैं आपको बता देना चाहता हूँ। वहीं पर अगर आपको यहाँ पर अपडेट वगैरह का ऑप्शन नहीं दिया जा रहा है, यहाँ पर आज के दिन या फिर जिस दिन इक्कीस मार्च को अपडेट आने वाला उस दिन अगर आपको अपडेट का ऑप्शन ना दे तो आपको क्या करना है वो चीज़ चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो आपको गूगल पे चले जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है सीधा सा गेम स्किल्स, आपको यहाँ पर सर्च कर लेनी है गाइस। जैसे ही आप गेम स्किल्स सर्च करोगे पहले नंबर पर आपको देखने को मिलेगा गेम स्किल्स लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा। ओके, तो आपको क्या करना है, सीधा सा यहाँ पर क्लिक करना है, गेम स्किल्स पर आप लोगों को क्लिक कर देनी है। जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे तो आप लोग डायरेक्ट यहाँ पे चले आओगे। अब यहाँ पर क्या करना है दोस्त, यहाँ पर आपको कुछ देखने को मिलेगा, हो सकता है यहाँ पर आपको इस तरह का देखने को मिल रहा हो या फिर हो सकता है आप में कुछ और देखने को मिल रहा हो। तो क्या करना है, इस पर आप लोग एक बार क्लिक करना है। जी ऊपर में आपको इमेजेस देखने को मिलेगा। वापस से मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आपको जो ऊपर में इमेजेस देखने को मिलता है ये इस तरह का अगर आपको इमेजेस देखने को मिलता है तो इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। उसके बाद आपको सीधा सा बैक कर लेना है। ओके, बैक करने के बाद क्या करना है वो चीज़ चलिए मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। बैक करने के बाद कुछ नहीं करना, सीधा सा स्क्रॉल करते करते आपको नीचे चले आना है। जी हाँ, आपको यहाँ पर नीचे चले आना है और भी नीचे चले आना।
और भी थोड़ा सा नीचे गाइस आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आने के बाद सीधा सा सर्च करना है normal free fire. Okay, normal free fire को आप अपडेट करना चाहते हो या फिर इंस्टॉल करना चाहते हो, आपके फ़ोन में नहीं है तो आप यहाँ पर से कर लेना। normal free fire लिखने के बाद आपको सीधा सा सर्च कर लेनी है गाइस। जैसे ही आप लोग सर्च करोगे तो आप डायरेक्ट यहाँ पे चले आओगे गाइस, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। अब यहाँ पर आने के बाद क्या होगा गाइस, आपको ऊपर में एक यहाँ पर इमेजेस देखने को मिलने वाला है। जी हाँ, यहाँ पर आपको ऊपर में जो है इमेजेस देखने को मिलेगा, जो कि देखने को मिल रहा है इस तरह का आपको इमेजेस देखने को मिलेगा। हो सकता है कुछ और हो, तो इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद क्या करना है, वापस से बैक कर देना है गाइस। ओके, तो चलिए मैं इसको हटा देता हूँ और यहाँ पर वापस से मैं आपको बता देता हूँ गाइस वापस से क्या करना है, आपको एक बार और मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पर ऊपर में जो आपको इमेजेस देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर मैं आता हूँ, ऊपर में जो आपको यहाँ पर इमेजेस देखने को मिला है इस पर आप लोगों को क्लिक करना है और सीधा सा आपको बैक कर लेना गाइज। ओके, इतना काम करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, जो मैं आपको बता रहा हूँ बस उन चीज़ों पर आपको फोकस करना है गाइज। आपको सीधा सा नीचे चले आना है, याद रखना है आपको यही वाला पोस्ट देखने को मिल रहा हो। यहाँ पर जो आपको ये पोस्ट देखने को मिला है इंश्योरेंस का, आपको इसी पोस्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही पोस्ट पर क्लिक करोगे, अगर आपके सामने इस तरह का पोस्ट वगैरह देखने को मिलता है तो आपको इस पर क्लिक करना है, then आपको बैक कर लेना है। बैक जैसे ही करोगे आप लोग डायरेक्ट यहाँ पे चले आओगे और यहाँ पर जैसे ही आओगे सबसे पहले नंबर पर आपको ये देखने को मिलेगा, उसके बाद ये देखने को मिलेगा। मतलब एक ही पिक्चर जो है आपको दो जगह देखने को मिलेगा, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। तो आपको सीधा सा क्या करना है, नीचे चले आना है और भी नीचे चले आना है और भी नीचे चले आना है। तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिला O B thirty eight update now. फिलहाल अभी ओ बी थर्टी एट का अपडेट आया हुआ है, इसलिए आपको अपडेट यहाँ पर देखने को मिला। बाकी नीचे में आप लोग देख लो, यहाँ पर लिखा गया O B thirty nine coming soon. मतलब जैसे ही हम लोगों को ओ बी थर्टी नाइन का अपडेट देखने को मिलेगा, आप लोगों को डायरेक्टली यहाँ पर जो है ओ बी थर्टी नाइन का अपडेट कर दिया जाएगा गाइज। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं जिसे normal free fire अभी इंस्टॉल करना है, तो आपको कुछ नहीं करना है गाइज, जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ उस तरीके को फॉलो करना है। जी हाँ, normal free fire को अगर अब भी अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना चाहते हो बिना किसी प्रॉब्लम का, तो मैं आपको यहाँ बताता हूँ। सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ पर ग्रीन कलर का आपको एक बटन देखने को मिलेगा, click here to download normal free fire, तो इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जस्ट अ सेकेंड, आपको यहाँ पर थर्टी सेकेंड आप लोगों को वेट करना है। जैसे ही आप लोग वेट करोगे तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट मीडिया फायर का लिंक दिया गया है, जहाँ पर से आपको डायरेक्ट normal free fire को आप यहाँ पर इंस्टॉल कर पाओगे। मैं आपको करके दिखाता हूँ। और अभी तक जिसने सब्सक्राइब नहीं किया होगा कर देना यार सब्सक्राइब, पैसा नहीं लगता दोस्त यार, कर देना यार, थोड़ा लगता है यार पैसा नहीं लगता ना। हाँ तो गाइज यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर टाइमिंग फाइनली जो है ख़त्म होने वाला है और हमारा टाइमिंग ख़त्म हो चुका है। अब यहाँ पर आता है डाउनलोड फाइल का ऑप्शन, तो डाउनलोड फाइल पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही डाउनलोड फाइल पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ओनली सिक्सटी सिक्स एम बी का आपको देखने को मिल रहा है। जी हाँ, यहाँ पर मैं आपको क्या करना है, क्लिक करके आपको यहाँ पर आना है। यहाँ पर जैसे ही आओगे आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका डाउनलोड यहाँ पर एनीवे का ऑप्शन आएगा। तो डाउनलोड एनीवे पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही डाउनलोड एनीवे पर क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पर normal free fire यहाँ पर जो है डाउनलोड होने लग जाएगा। जैसे ही डाउनलोड होने लग जाएगा और जैसे ही यहाँ पर देख सकते हो सिक्सटी सिक्स एम बी का दोस्तों, जी हाँ यहाँ पर normal free fire जो है मात्र सिक्सटी सिक्स एम बी का देखने को मिल रहा है। जैसे ही आपका ये काम हो जाए तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद जैसे ही इंस्टॉल करोगे तो आपको ओपन कर लेना है और वहीं पर ओपन करने के बाद जस्ट जो है आपको OBB download करने के लिए बोला जाएगा। तो आप वहीं पर से जो है OBB को डाउनलोड कर लेना। अगर OBB download करने का ऑप्शन नहीं देता है तो आपको क्या करना है दोस्त, आपको क्या करना है, बैक करना है, वापस से यहाँ पर चले आना है। जी हाँ, आपको स्टेप्स को फॉलो करके आप यहाँ पे चले आना। यहाँ पर जैसे ही आओगे नीचे में आपको देखने को मिलेगा guys download OBB file normal FF। जी हाँ, अगर आप डायरेक्ट ऊपर वाले पे यहाँ पर अगर सिक्सटी सिक्स एम बी का आपने डाउनलोड किया और अगर गेम के अंदर ही आपको OBB download करने का ऑप्शन दे रहा है तो काफ़ी अच्छी बात है। अगर नहीं दे रहा है तो आपको क्या करना है, मतलब परचेज वाला प्रॉब्लम आ रहा होगा। अगर परचेज वाला प्रॉब्लम आता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर डाउनलोड फाइल का ऑप्शन देखने को मिलता है। नीचे में आपको मैं यहाँ पर मार्क करके दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं आता हूँ और यहाँ पर जो आपको देखने को मिलेगा ये वाला डाउनलोड फाइल, इस वाले डाउनलोड फाइल पे आप लोगों को क्लिक करना है। ओके, जैसे ही इस वाले डाउनलोड फाइल पे आप लोग क्लिक करोगे तो आप लोगों को डायरेक्ट OBB का फाइल दे दे रहा हूँ, जहाँ पर आपको क्या करना है, एंड्रॉयड वाले फाइल में जाके OBB वाले फाइल में जाके आपको सीधा सा पेस्ट कर देना है दोस्त। इतना काम कर दोगे आपका काम हो जाएगा और normal free fire को आप इंस्टॉल कर पाओगे। फिर भी अगर आप यहाँ पर इस तरीके से नहीं कर पाते हो तो मैं आपको एक दूसरा तरीका बताता हूँ। इसमें देखो आपको कॉपी पेस्ट करने की जरूरत पड़ेगी। अगर आप इस तरीके को फॉलो नहीं करना चाहते हो तो इससे काफ़ी इजी ट्रिक मैंने आपको बताया है फ्री फायर को इजी तरीके से इंस्टॉल करने का। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टाइटल पर आप लोगों को क्लिक करना है। टाइटल पर जैसे ही क्लिक करोगे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर से आप डायरेक्ट normal free fire को इंस्टॉल कर पाओगे। वो सबसे ईजी ट्रिक है गाइज। ये थोड़ा सा पेचीदा ट्रिक मैंने आपको बताया है। बाकी मैंने जो दूसरा वाला आपको जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है और कमेंट सेक्शन में जो लिंक दिया है, अगर आप उस वाले वीडियो को देख कर करते हो तो आपका मतलब नॉर्मली यार आप बिल्कुल आसान तरीके से प्ले स्टोर से जो है आप लोग normal free fire को अपडेट कर पाओगे। जी हाँ, प्ले स्टोर से जो है आप लोग normal free fire को अपडेट कर पाओगे। मैंने आपको बता दिया कैसे क्या करना है, आपको normal free fire को कैसे इंस्टॉल करना है, सब कुछ मैंने आपको बता दिया। अगर अभी तक आपके फ़ोन में ये चीज़ नहीं हुआ है, अगर आपने फिर normal free fire को इंस्टॉल नहीं किया है तो आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया या फिर आप बायो में मतलब कमेंट में लिंक दिया है, आप क्लिक करके देख लेना। उससे 200% कंफर्म है कि आप normal free fire को अपडेट या फिर इंस्टॉल कर पाओगे सबसे पहले। ओके, तो thank you यार, वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो गया उसके लिए सॉरी। बाकी वीडियो कैसा लगा कमेंट करना, चैनल पर नए होंगे कर दीजिएगा subscribe. Thank you, love you guys.